Hello friends, this is Praveen Yadav from Uttar Pradesh University of Medical Science Saifai Etawah. इस वीडियो में हम बात करेंगे physics के बारे में। physics की एक सीरीज़ लेकर आए हुए हैं, जैसे कि बायो की चल रही NCERT series, NCERT complete revision series. वो सीरीज़ जो स्टूडेंट किए नहीं है वो सीरीज़ कंटिन्यू कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप देख सकते हैं। अगर कोई डाउट्स हो रहा है तो Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे भी आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं किसी क्वेश्चंस में अगर आपको डाउट्स हो रहा हो तो। आइए हम इस सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का नाम है PCR, physics complete revision series, ये चलेगी। और पहले हम इलेक्ट्रो का पोर्शन स्टार्ट करवा रहे हैं, जैसे कि बायो में हम पहले स्टार्ट किए हुए हैं, दस चैप्टर्स खत्म हो गए हैं। पहले हम ट्वेल्थ का पोर्शन स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बाद इलेवंथ का पोर्शन स्टार्ट करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो ट्वेल्थ के ही पूछे जाते हैं और ट्वेल्थ के पोर्शन से मैक्सिमम क्वेश्चन आता है, लगभग साठ से पैंसठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन, लगभग पैंसठ परसेंट क्वेश्चन जो है आपके abvmu में cppnet, cppnet में तो पैंसठ परसेंट क्वेश्चन ट्वेल्थ से आता ही है, इसलिए आप ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस देंगे, क्योंकि cppnet का एग्जाम मैंने दिया था तो जो एक्सपीरियंस रहा है, जो और लोगों से सीनियर से पता चला है पूछने पे, दो हज़ार अठारह बैच में जो दिए थे या दो हज़ार जो बीस बैच में दिए हुए हैं स्टूडेंट, उनसे जो पता चला है क्वेश्चंस हमारे पास, हालांकि मैक्सिमम क्वेश्चंस हम आपको बता दिए हैं कि बायो में यहाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था जब हम आपको सीरीज पढ़ा रहे थे, तो लगभग दस क्वेश्चंस कंप्लीट हो दस चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं बायो में, और कम से कम वहाँ से पंद्रह क्वेश्चन आपके क्लियर हो चुके हैं। बायोटेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, बायोटेक्नोलॉजी आप देख लीजिएगा, और उसमें हम ये भी बता दिए बायोटेक्नोलॉजी में जो क्वेश्चन cppnet में पूछे गए हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। physics की ये सीरीज आ चुकी है, PCR physics complete revision series के नाम से है। पहले ट्वेल्थ का पोर्शन हम स्टार्ट करेंगे, तो आज हम क्वेश्चंस की बात करेंगे, फिर कल थ्योरी की बात करेंगे, फिर थ्योरी की बात करेंगे, फिर क्वेश्चन, मतलब ये चैप्टर electrostatics चार दिन में आपका ख़त्म हो जाएगा। तो बीस क्वेश्चंस हैं, उन्नीस बीस क्वेश्चंस, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन जो रिपीट करते हैं इसमें वो नीट के क्वेश्चंस रिपीट करते हैं। अगर कोई बुक अदर आप लगा रहे हैं तो क्वेश्चन रिपीट करने के चांस बहुत ही कम हो जाते हैं। तो हम थ्योरी पे फोकस ज़्यादा करेंगे, जो थ्योरी मैक्सिमम यहाँ पे पूछी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की हम बात कर लेते हैं। A parallel plate air capacitor has capacitance C. एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटेंस सी है, उसकी सेपरेशन डिस्टेंस डी है और उसके जो वोल्टेज है उसका डिफरेंस we है, अप्लाइड हो रहा है फोर्स उस पर बिटवीन प्लेट्स की जो पोटेंशियल, जो एक प्लेट है दो प्लेट है, उसके सेपरेशन के बीच की डिस्टेंस जो है डी है, उसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो वी है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पूछ रहा है कि force of attraction between the plate of parallel plate air capacitor is, तो उसका कैपेसिटेंस का कितना कैपेसिटर होगा, एयर जो बीच का है उसका कितना होगा, तो बीच का वो सेपरेशन पूछ रहा है फोर्स ऑफ, तो इसके लिए फार्मूला होता है force of attraction between the plate of capacitor, इसके लिए सीधा फार्मूला होता है, फार्मूला आप लिख लीजिए क्योंकि यहाँ हम आपको लिख नहीं सकते हैं जो है, तो आप फार्मूला आप लिख लीजिए। अगर आपको डाउट्स होता है तो आप Instagram पे सेंड करिएगा तो हम आपको सोल्यूशन दे देंगे वहाँ पे। तो इसके लिए फार्मूला है एफ इक्वल टू की square upon two epsilon naught A, तो ये फोर्स इक्वल टू ये फार्मूला है। इसके बाद जो यहाँ से रिप्लेस होगा Q upon two epsilon naught, वो रिप्लेस होगा Q equal to C V होता है। आपको पता होगा Q equal to C into V होता है और सी इक्वल टू होता है epsilon naught A by D. ये बीच का हो गया सेपरेशन। तो आप जब ये डाटा जो है सी को नीचे रिप्लेस करेंगे, एप्सिलॉन not को सी से रिप्लेस करेंगे, तो epsilon naught A equal to हो जाएगा, ए यहाँ पे एरिया है, एप्सिलॉन not यहाँ पे कांस्टेंट है, सी यहाँ पे कैपेसिटर है और डी बीच की सेपरेशन डिस्टेंस है, ये आप ध्यान देंगे। तो यहाँ पे जो निकलेगा एफ इक्वल टू होगा C square V square upon two C D होगा। तो यहाँ पे जो डाटा निकलेगा वो निकलेगा C V square upon two D. तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ए का, क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। हालांकि ये न्यूमेरिकल बेस्ड टाइप का है, लेकिन आप सीधा इसका डाटा आप याद कर लेंगे, C V square upon two D हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन हो जाएगा डी। ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछा था, इसलिए हम क्वेश्चंस को इसको लेकर आए हैं। आप इसका सीधा डाटा भी याद कर सकते हैं। दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, उसकी बीच की सेपरेशन डिस्टेंस डी है, उसका पोटेंशियल डिफरेंस भी वी है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दोनों प्लेट का कितना होगा, तो C V square by two D. ये डाटा सबको याद रखता है, अच्छे जो स्टूडेंट होते हैं इसको डाटा को याद कर लेते हैं, आप भी ऐसे सीधा इस डाटा को याद कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं सिक्स क्या है। हम थ्योरी ही करवा रहे हैं, कोई न्यूमेरिकल नहीं करवा रहे हैं, क्योंकि आप थ्योरी को ज़्यादा फोकस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है ये कह रहा है एक conducting sphere of radius R, एक कंडक्टिंग स्फीयर है, मतलब स्फीयर है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकती है, गिवन चार्ज उस पर क्यू चार्ज फैला हुआ है capital Q. The electric potential and the electric field at centre of sphere. तो सेंटर ऑफ स्फीयर, सेंटर पे हमेशा आपको पता होगा, जब हम थ्योरी कल, कल थ्योरी जो क्लास होगी, दो थ्योरी की क्लास होगी, तो सेंटर पे हमेशा जो है चार्ज जीरो होता है, सेंटर पे कोई चार्ज नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तो F for the conducting sphere potential of centre equal to potential of sphere. जो पोटेंशियल ऑफ सेंटर होगा वही पोटेंशियल ऑफ स्फीयर का होगा। तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा सेंटर का हो जाएगा, तो सेंटर का कितना हो जाएगा, जब सेंटर का पोटेंशियल कुछ है नहीं तो सेंटर का जो है जीरो हो जाएगा, सेंटर ऑफ पोटेंशियल जीरो हो जाएगा। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इसका कितना हो जाएगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आपको पता है कि equal to F equal to ये होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square. तो क्यू इक्वल टू हो जाएगा, ये आप रिप्लेस कर देंगे, यहाँ देखिए ऊपर मैं सॉल्व किया हूँ, तो one upon four pi epsilon naught Q by R square, तो इसको रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ से जो ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, वो ऑप्शन बी हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught R and zero, centre, centre of sphere पे जीरो हो जाएगा और बाकी जो उसका बाहर हो जाएगा वो क्यू, क्यू इक्वल टू हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught R. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन हो जाएगा बी।
तो आइए हम क्वेश्चन नंबर एट को देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा गया, हालांकि जेईई मेंस में भी क्वेश्चन पूछा गया है और इसके बाद नीट में क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है। cppnet 2019 का एक क्वेश्चन रहा हुआ है। A B C are three point, मतलब ये तीन पॉइंट दिए गए हैं। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो जाएगा जैसे ही जैसे हम आगे बढ़ेंगे, मतलब बी पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल मैक्सिमम होगा, जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम वहाँ पे जो है पूछ रहा है कि मिनिमम, तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन डी हो जाएगा मिनिमम मैक्सिमम एट बी। तो आप देखेंगे वहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल मैक्सिमम होगा जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है नज़दीक होगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के वो पॉइंट, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल मैक्सिमम होगा। तो इलेक्ट्रिक देखेंगे पॉइंट जो बी है वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पे ही लाई कर रही है, तो इसलिए क्वेश्चन नंबर एट का जो ऑप्शन होगा डी होगा, maximum at point B. Question अच्छा है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लेता है। ये क्वेश्चंस हालांकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछा था नीट 2017 में, तो ये क्वेश्चंस रिपीट करता है और cppnet में भी क्वेश्चन पूछ चुका है, तो ये रिपीट क्वेश्चन जरूर कर सकता है। और क्वेश्चन नंबर टेन देख लेंगे। An electric dipole of dipole movement, dipole movement का आपको जान ही रहे हैं, क्यू से डिनोट करते हैं, is aligned parallel to uniform electric field E, uniform electric field E है। The energy required to rotate the dipole of 90 degree, तो ये पूछ रहा है 90 डिग्री पे जो है ये डाइपोल को रोटेट कर रहा है, तो 90 डिग्री पे कितना होगा डाइपोल मूवमेंट। तो 90 डिग्री पे डाइपोल मूवमेंट ऊपर देखें का, सॉल्व किया गया कॉस, तो यहाँ पे एक फार्मूला होता है, उस फार्मूले को आप देख लीजिए, ऊपर हालांकि सॉल्व किया गया है। पोटेंशियल एनर्जी ऑफ डाइपोल क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी ऑफ डाइपोल होता है you equal to होता है minus P cos theta two minus cos theta one. तो थीटा वन की वैल्यू जीरो होती है, थीटा टू की वैल्यू नाइन्टी रखेंगे क्योंकि यहाँ पे दिया है कि रोटेट हो रहा है जीरो से नब्बे तक, तो you equal to हो जाएगा minus P ninety minus zero हो जाएगा। तो पी ई की जो वैल्यू आएगी वो आएगी पी ई के इक्वल आएगी, तो ये माइनस में आएगी तो इसको पॉजिटिव में ले लेंगे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन हो जाएगा B. A charge Q is placed at the centre of line. देखेंगे क्वेश्चन बहुत ही बार रिपीट किया हुआ है, क्वेश्चन नंबर टेन दो जगह पूछा हुआ है, तो ये क्वेश्चन हालांकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्योरी पे ही हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। Charge Q is placed at centre of line joining two equal charge Q, तो इक्वल चार्ज जो है क्यू है, तो the system of three charges of the equilibrium Q is, तो तीन सिस्टम का इक्विलिब्रियम का चार्ज उसका कितना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन ए हो जाएगा माइनस क्यू बाई फोर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर इलेवन का माइनस क्यू बाई फोर हो जाएगा। आप सीधा इसका आंसर याद कर लेंगे। जो भी क्वेश्चन हैं थ्योरी के हैं, सीधा आप आंसर ही देख लेंगे, क्वेश्चन को समझिए, सीधा आंसर याद कर लीजिए, कोई इसमें दिमाग लगाना नहीं क्योंकि ये थ्योरी के सारे क्वेश्चन हैं। थ्योरी जब हम करवाएंगे तो ये सारे क्वेश्चंस आपके आसानी से निकल जाएंगे। पहले हम क्वेश्चंस इसलिए करवा दे रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि इस हिसाब से क्वेश्चन पूछता है और कौन से क्वेश्चन cppnet में रिपीट किए हुए हैं। Electric dipole of movement P is placed at electric field of infinity E. The dipole acquire a position such that the axis of dipole makes an angle theta. Angle theta बन रहा है with direction of electric field. Electric field के डायरेक्शन में एंगल थीटा बना रहा है dipole movement, direction of electric field, assuming that potential energy of dipole to be zero when theta is 90 degree. जब थीटा 90 डिग्री होता है तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाती है। The torque and the potential energy of dipole will respectively be, तो टॉर्क कितना होगा, तो टॉर्क को फोर्स आप जान ही रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 12 का जो ऑप्शन होगा टॉर्क इक्वल टू होता है पी ई साइन थीटा, तो पोटेंशियल एनर्जी इक्वल टू हो जाएगा यू इक्वल टू हो जाएगा minus P E cos theta. तो 12 का ऑप्शन ए हो जाएगा P E sine theta minus P E cos theta. एक पी ई साइन थीटा पे लाई करेगा, एक minus P E cos theta पे लाई करेगा। क्वेश्चन नंबर 12 का ऑप्शन ए हो जाएगा। Four point charge minus Q minus Q small minus Q two Q, मतलब ये चारों पॉइंट चार्ज है, मतलब एक ऐसे ही आप स्क्वायर बनाएंगे उस पर चारों पॉइंट चार्ज लाई कर देंगे। Are placed at each corner, सारे कॉर्नर पे स्क्वायर में लाई कर रहे हैं। The relation between Q and small Q, capital Q small Q के बीच में रिलेशन पूछ रहा है। Potential, potential at the centre of square is zero, अगर सेंटर का पोटेंशियल जीरो है तो, तो आप पहले लिख-, चारों, अ, स्क्वायर बनाएंगे, ऐसे ही चार्ज लगेंगे minus Q small Q two Q और स्मॉल टू क्यू। तो यहाँ पे जो लगाएंगे लेंथ ऑफ स्क्वायर पहले निकालेंगे, तो आप minus Q capital Q A minus Q small B C two Q small two Q capital D. तो इसका जो निकालेंगे स्क्वायर निकालेंगे तो इसका स्क्वायर आ जाएगा, आ जाएगा ए रूट टू, स्क्वायर इसका एक का आ जाएगा ए रूट टू। तो पूरा इसको इक्वल कर देंगे तो जिस इसका आंसर वो आएगा वो आएगा माइनस में आएगा, टोटल जो आंसर आएगा वो माइनस में आएगा। वो आंसर कितना हो जाएगा हम आपको बता दे रहे हैं, आंसर हो जाएगा Q equal to minus Q, Q equal to minus Q इसका सीधा आंसर है। तो सेंटर पे इसका बता रहा है कि potential at the centre of square is zero.
अगर potential of the centre square का जीरो हो तो इसके कॉर्नर अंदर चार्ज कितना होगा, तो हो जाएगा Q equal to minus Q. Thirteen का ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेंगे, थ्योरी का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्यूब का पूछ रहा है, क्यूब ऑफ साइड ए है तो potential charge Q is at one of the each का one one of its corner, तो उसके कॉर्नर पे पूछ पूछ रहा है तो इसके कॉर्नर पे हो जाएगा Q upon eight epsilon naught, एक कॉर्नर पे हो जाएगा Q upon eight epsilon naught, cube का पूछ रहा है, सीधा आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं। Charge Q is enclosed of Gaussian, Gaussian surface, Gaussian से हालांकि क्वेश्चन आ जाता है, गॉसियन से क्वेश्चन पूछा था जो है cppnet 2019 में, यहाँ से क्वेश्चन था गॉसियन से। हालांकि ये क्वेश्चन नहीं, ये क्वेश्चन नहीं, जो क्वेश्चन है उसको हम परसों वाली स्लाइड में आपको करवाएंगे जो है। A charge Q is enclosed of Gaussian sphere surface of radius R है। If the radius is double, अगर रेडियस डबल कर दी जाए तो then the outer electric flux पे क्या प्रभाव पड़ेगा। रेडियस डबल करने पर आउटर इलेक्ट्रिक फील्ड पे क्या प्रभाव पड़ेगा उसको हम देख लेते हैं। According to Gaussian surface phi equal to Q, phi equal to ये फार्मूला आप लिख लेंगे, गॉसियन सरफेस का फार्मूला होता है phi is equal to Q enclose upon epsilon naught. If the radius of Gaussian surface is double, अगर गॉसियन सरफेस की रेडियस को डबल कर दिया जाता है तो the outer electric flux will remains at the centre. This is because electric flux depends on the charge enclosed by the surface. जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है वो चार्ज पे डिपेंड करता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, मतलब उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगर रेडियस को डबल कर दिया जाए तो आउटर इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना हो जाएगा, रिमेन्स दी सेम, मतलब अगर यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है रिमेन्स दी कांस्टेंट तब भी ऑप्शन हो जाता। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन सी हो जाएगा, कोई प्रभाव इस पर नहीं पड़ने वाला है। क्वेश्चन नंबर हम बात कर लेते हैं ट्वेंटी फोर को। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, थ्योरी का क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन आने का चांस मैक्सिमम हो जाता है क्योंकि ये पूछा है the two parallel metal plates having charge capital Q positive में है एंड माइनस क्यू, मतलब प्लस क्यू है और माइनस क्यू है, फेस हो रहा है centre of distance, distance between them, charge रखा गया अलग अलग पोजीशन पर रखा गया है। If the plates are two dipped in kerosene, अगर दोनों को केरोसिन में डुबो दिया जा रहा है केरोसिन ऑयल में, तो इलेक्ट्रिक फील्ड पे क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर केरोसिन में डिबोया जा रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी सीधा घट जाएगी, जैसा कि आप थ्योरी में पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े होंगे तो आप थ्योरी में जान सकते हैं, हम आपको बता देंगे। तो ये हो जाएगा electric field between two plates placed in vacuum is given, जो वैक्यूम में होता है equal to Q upon epsilon naught होता है, वैक्यूम में होता है, जो बात की जा रही है वैक्यूम की बात की जा रही है। अगर उसको केरोसिन में ऑयल में डिबोल देंगे या जो है पेट्रोल में डिबो देंगे या कहीं पे भी डिप कर देंगे, उसको दोनों चार्ज को रख देंगे तो उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो घट जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देख लेते हैं। The electric field at a distance three R by two from centre of charge conducting sphere shell of radius R is E, मतलब आर पे उसका जो है इलेक्ट्रिक फील्ड ई है। तो the electric field at distance R by two, R by two पे मतलब उसके सेंटर पे कितने, स्फीयर के सेंटर पे कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी। तो सेंटर पे बात कर रहे हैं, जैसा कि एक क्वेश्चन पीछे पिछला भी हो चुका है, सेंटर पे हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। इसको आप जो है दिमाग में नोट डाउन कर लेंगे। The electric field inside the sphere of a conductor is always zero. The electric field of sphere of inside the conductor is always zero. The electric field of inside conductor is always zero. इस बात को विशेष ध्यान देंगे, तो इसलिए इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात कर लेते हैं। Thin conducting sphere ring, a thin conducting ring of radius R, a thin conducting ring है जिसकी रेडियस आर है, given in charge plus Q. आप देख रहे हैं फिगर में प्लस क्यू चार्ज मतलब है। और this the electric field at centre O, electric field centre पे ओ है, of ring due to charge on the part A B K, A B K पे पूछ रहा है, on the ring is A B K on the ring is E. The electric field at center due to charge on a part A C D B, A C D और B of the center is, तो इस पे कितना हो जाएगा electric field A C D B के सेंटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन फिर से पढ़ लेते हैं। A thin conducting ring of radius R is given a given a charge plus Q. The electric field at the center O of the ring due to charge on a part A K B of ring is, uh, plus E. The electric field at a center due to charge पूछ रहा है, the electric field at a center due to due to charge on a part A C A C D B on ring कितना हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा the field of O due to A C and B D. जो ए सी और बी डी के द्वारा जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो आप ए सी और बी डी के द्वारा जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ये आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो जब ये फील्ड आपस में कैंसिल हो जाएगी तो बचेगी फील्ड सी और डी की। जो सी और डी की फील्ड होगी वो होगी ए बी के डायरेक्शन में, ए बी के मतलब इसके बीच में होगी। तो ये फील्ड हो जाएगी C D is acting on a directing O, O K, O के डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगी and equal in magnitude E is due to A K B. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन हो जाएगा डी, ई एलोंग ओ के। आप देख रहे हैं यहाँ पे सॉल्व किया गया है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लेते हैं। Electric potential at a point is free space due to charge Q coulomb is Q equal to ten power eleven volt. The electric field at point A. एक क्वेश्चन का रहा है the electric potential of a point is free space due to Q coulomb, जो चार्ज की वैल्यू दी है Q equal to ten power eleven volt दिया गया, the electric field at a point point is, तो इलेक्ट्रिक फील्ड पॉइंट पे कितना होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो आंसर हो जाएगा, इसके फार्मूला, आप फार्मूला लिख लीजिए, वी इक्वल टू होता, वी इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square. Electric field at point P, किसी पॉइंट पी, पी पे किसी पॉइंट पे निकालने के जो फार्मूला होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, वो होता है, ये होता है पोटेंशियल निकालने का जो है वी इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square, जिसकी वैल्यू दी गई है Q into ten power eleven volt. One by R equal to हो जाएगा four pi epsilon naught into Q by eleven. तो इसका जो फार्मूला निकल के आएगा ई इक्वल टू हो जाएगा पोटेंशियल, पूरा जो होएगा ऊपर की वैल्यू जो आई वो पोटेंशियल अपान रेडियस आई, मतलब four pi epsilon naught into ten volt जो दिया है ये जो है ये इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल है। तो इसका पूछ रहा है कितना वैल्यू हो जाएगा, तो लास्ट में जो वैल्यू निकल के आएगी इसकी वैल्यू आप मल्टीप्लाई कर देंगे जो है ये हो जाएगी E equal to four pi epsilon naught into Q into ten power twenty volt, twenty two volt, तो ये डबल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा थर्टी का जो आंसर आ जाएगा सी आ जाएगा, four pi epsilon naught Q into ten power twenty two volt हो जाएगा, मतलब उसकी वैल्यू जो है वो डबल हो जाएगी। One upon four pi epsilon, जो यहाँ पे फोर आया है वो कांस्टेंट से लिया गया है, one upon four pi epsilon naught, जो कि आपको पता है वी इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q, Q total upon R square, तो ये वहाँ से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लेते हैं। ए हालो सिलेंडर, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन है जेईई मेंस का, हालांकि ये नीट में भी आया हुआ और ये cppnet 2018 में भी क्वेश्चन आया हुआ है। A hollow cylinder has charge Q coulomb within it. If F is electric flux in units of volt meter associated with curved surface B, इसका कर्व सरफेस जो दिया गया है इसका सरफेस ये वी है। The flux linked with the plane surface area is A, मतलब इसका सरफेस एरिया ए है और एक का सरफेस एरिया सी है। तो ये पूछ रहा है वी एम विल बी कितना होगा, वी एम की जो यूनिट होगी वो कितनी होगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हो जाएगा। आप इसका सीधा आंसर याद कर लेंगे, हालांकि ये रिपीट क्वेश्चन है, इसका आप सीधा आंसर याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 31 का ऑप्शन डी हो जाएगा one upon two Q upon epsilon naught minus A. अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इसका आप फार्मूला लिख सकते हैं। जो फार्मूला इसका होता है वो Q A plus Q B plus Q C, मतलब टोटल चार्ज इक्वल टू होता है Q upon epsilon naught. ये इसका फार्मूला होता है। इस फार्मूले का आप यूज करके सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन डाउट लग रहा है तो आप इसका स्क्रीनशॉट Instagram पे सेंड कर सकते हैं, वहाँ आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर देंगे विथ एक्सप्लेनेशन। हालांकि इस क्वेश्चन का आप सीधा आंसर याद कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर 31 का ऑप्शन डी हो जाएगा। ये क्वेश्चन थ्योरी में भी हालांकि हम क्लियर कर देंगे, जो कल थ्योरी आपकी कराई जाएगी। क्वेश्चन नंबर 34 देख लेते हैं, हालांकि दो तीन क्वेश्चन और बचे हुए हैं, जल्दी से हम देख लेते हैं। सारे थ्योरी के ही क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन नंबर 34 है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हालांकि इस टाइप का क्वेश्चन रिपीट करता है। Two condensers one of the capacitance, दो कंडेंसर दिया गया है जिसकी कैपेसिटेंस सी है and other of capacity C by two, जो तीसरा है उसका कैपेसिटी है वो सी बाई टू है। मतलब एक का कैपेसिटेंस की कैपेसिटी सी है, दूसरे की कैपेसिटेंस की कैपेसिटी सी बाई टू है, मतलब उसकी आधी हो जाती है कैपेसिटी। वोल्टेज दोनों का सेम होता है, are connected to voltage V. The work done of the charge full both the condenser is. तो पूछ रहा है वर्क डन कितना करेगा वो, जो है चार्ज करने में कितना वर्क डन उसको लगेगा। क्वेश्चन नंबर 34 का रहा है, तो इसके लिए फार्मूला होता है Q one equal to C V, Q equal to होता है सी वी, तो पहले का हम निकालेंगे फिर दूसरे का निकालेंगे। Q one equal to C वो सी वी होगा, Q two equal to C by two होगा, क्योंकि क्यू टू की वैल्यू दी है वो सी बाई टू दी है, तो दोनों को हम प्लस कर लेंगे। क्यू इक्वल टू हो जाएगा Q one plus Q two, मतलब हो जाएगा सी वी इक्वल टू होगा C, C by two into V equal to हो जाएगा three C V by two, मतलब क्यू की वैल्यू यहाँ पे आ रही three C V by two आ रही है। अब वर्क डन हमको निकालना है। वर्क डन के लिए जो फार्मूला लगता है W equal to one upon two Q into V लगता है। तो जो क्यू वी की वैल्यू आपको पता है ऊपर से अभी आई है three by two C into V, तो we equal to हो जाएगा three by four C V square हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 का ऑप्शन जो हो जाएगा वो ऑप्शन हो जाएगा B three by four C V square. एक बार फिर से आपको सॉल्व करवा देते हैं, आप ध्यान से सुन लीजिएगा। Q one equal to C V होगा, क्योंकि क्यू वन की वैल्यू सी दी है, इंटू we कर देंगे वोल्टेज निकल जाएगा। क्यू टी क्यू टू की वैल्यू होगी वो होगी C by two into V होगी। Q one plus Q two add कर देंगे, जो वैल्यू निकल के आएगी वो आएगी three by two into C V आएगी। ये आ गई क्यू की वैल्यू आ गई, कितना चार्ज जा रहा है। अब हम निकालेंगे वर्क डन निकालेंगे। वर्क डन निकालने का फार्मूला जो होता है Q equal to one upon one by two Q into V होता है। तो क्यू की वैल्यू ऊपर आ गई थ्री बाई टू, इसको वैल्यू को हम इसमें प्लेस कर देंगे तो हमारे पास जो वैल्यू निकल कर आएगी three by four C V square आएगी जो है, तो ये वैल्यू निकल कर आएगी। Question number thirty four five देख लेते हैं। ये parallel Plate air capacitor is charge to a potential difference V volt. एक पैरेलल प्लेट है, ये ध्यान से देखेंगे, थ्योरी का क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, रिपीट क्वेश्चन जरूर करेगा। A parallel plate air capacitor is charge to a potential difference V, उसका पोटेंशियल डिफरेंस वी है। After disconnecting the charging battery the distance between the plate of a capacitor increase using the insulating handle. अगर इंसुलेटिंग हैंडल लगाया जा रहा है तो ये बता रहे हैं उसके जो, अ, आफ्टर डिस्कनेक्टिंग, डिस्कनेक्ट होने के बाद। क्वेश्चन फिर से हम एक बार पढ़ लेते हैं। A parallel plate air capacitor is charge to a potential difference V voltage, मतलब एक दो प्लेट हैं आपस में चार्ज किए जा रहे हैं, पैरेलल प्लेट हैं चार्ज किए जा रहे हैं, उनका डिफरेंस है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो वी वोल्ट है। आफ्टर डिस्कनेक्टिंग, उनको जब डिस्कनेक्ट कर दिया जाता है तो charging battery of the battery the distance between the plate of capacitor is increased using the insulating handle. As a result the potential difference between the plate. इसके बाद पूछ रहा है पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, मतलब डिक्रीज करेगा कि इंक्रीज करेगा, कांस्टेंट रहेगा कि जीरो हो जाएगा। तो इसके लिए जो आंसर है उसको हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हालाँकि इसका आंसर इंक्रीज ही करेगा क्योंकि अगर बाद में वो इंक्रीज कर जाता है, लेकिन कैसे इंक्रीज कर, कर जाता है इसका एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 का कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर प्लेट, इसका फार्मूला जो होता है सी इक्वल टू होता है epsilon naught A by D होता है। ए यहाँ पे एरिया, डी डिस्टेंस है, सी कैपेसिटर है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं capacitance equal to potential difference upon charge, ऐसे भी आप सीख सकते हैं। व्हेन बैटरी इज डिस्कनेक्टेड, जब बैटरी डिस्कनेक्ट हो जाती है and distance between the plate of capacitor is increase, तो कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस है प्लेट का वो इंक्रीज हो जाता है। The capacitance increase the charging remains constant, लेकिन चार्ज जो होता है वो कांस्टेंट हो जाता है। चार्ज तो कांस्टेंट रहेगा, चार्ज तो घट बढ़ नहीं पाएगा, तो चार्ज जो है कांस्टेंट हो जाता है। Since capacitance equal to potential difference upon charge, तो इसलिए जो फार्मूला हो जाता है capacitance equal to potential difference upon charge, जैसा कि ऊपर बता दिए हैं, C equal to epsilon naught A by D हो जाता है। तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जो है टोटल इंक्रीज कर जाएगा, लेकिन चार्ज जो है रिमेन्स कांस्टेंट रहेगा। इसका ध्यान देंगे, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहा है तो इसलिए इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन अगर यहाँ पे सीधा दे देता चार्ज कैसा होगा, चार्ज इंक्रीज करेगा डिक्रीज करेगा कांस्टेंट रहेगा, तो वहाँ पे आप चार्ज लगाते हैं कांस्टेंट रहेगा। ये क्वेश्चन दो प्रकार से पूछ सकता है, अगर पोटेंशियल डिफरेंस पूछेगा तो वहाँ पे आप इंक्रीज लगाएँगे, अगर चार्ज पूछ लेगा तो वहाँ पे आप कांस्टेंट लगाएँगे। Question number 35 most important question. Question number 36 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 का रहा है an electric dipole of moment P, अगर एक इलेक्ट्रिक है उसका डाइपोल मोमेंट पी है, is lying along a uniform electric field E, उसका इलेक्ट्रिक फील्ड है यूनिफॉर्म लाई कर रहा है ई में, lying along uniform electric field line E. The work done in rotating dipole by 90 degree, तो ये क्वेश्चन हालांकि आप देख लिए हैं, ऊपर क्वेश्चन पूछा हुआ था, सेम रिपीट क्वेश्चन यहाँ पे कर रहा है, मतलब क्वेश्चंस रिपीट भी करते हैं, आप विशेष ध्यान दे लेंगे, क्वेश्चंस रिपीट करते हैं। और यहाँ से क्वेश्चन जो हम करवा रहे हैं, क्वेश्चन 99% चांस है अगर रिपीट क्वेश्चन करेगा तो यहीं से करेगा, क्वेश्चंस बाहर से और कहीं रिपीट नहीं करता है। क्वेश्चंस फ्रेम नहीं होते हैं, आपको पता है, क्वेश्चंस रिपीट किए जाते हैं। जो क्वेश्चंस फ्रेम्ड होते हैं वो क्वेश्चन जेई मेंस में फ्रेम्ड होते हैं, वो नीट में कुछ क्वेश्चन फ्रेम्ड होते हैं, हालांकि नीट में भी क्वेश्चन जेई मेंस रिपीट करता है। और जो आपके ये पैरामेडिकल्स और नर्सिंग के एग्जाम जो हो रहे हैं, इसमें क्वेश्चंस एक भी क्वेश्चन फ्रेम नहीं होते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा के दे देते हैं, इसलिए आपको क्वेश्चंस पेपर नहीं देते हैं। तो आप यहाँ से भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और आपको जो है कोई डाउट्स हो तो आप भेज सकते हैं अपने डाउट्स, और आप पूरी कन्फ्यूजन यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। जब आपको थ्योरी पढ़ाएंगे तो पूरे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। इलेक्ट्रो की थ्योरी काफ़ी अच्छी आपकी होने वाली है। क्वेश्चन नंबर 36 एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। An electric dipole of moment P is lying along a uniform electric field line E है। वर्क डन रोटेट होने पर उसका डाइपोल मूवमेंट 90 डिग्री हो जा रहा है, तो पूछ रहा है, तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा work done is reflecting dipole through a angle theta. तो थीटा इक्वल टू यहाँ पे 90 डिग्री है, तो वर्क डन इक्वल टू हो जाएगा P one minus cos 90 minus theta हो जाएगा। तो ये जो पूरी वैल्यू आएगी कास थीटा की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, तो यहाँ पे जब कास थीटा की कास 90 की वैल्यू रखेंगे तो डब्ल्यू इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे पी हो जाएगा, तो आंसर इसका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 36 का ऑप्शन ए हो जाएगा, पी ई हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36 ऑप्शन ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन ऊपर से रिपीट किया हुआ है तो क्वेश्चन रिपीट कर सकता है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 42 को देख लेते हैं। थ्योरी का क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। An electric dipole has the magnitude of its charge as Q and its dipole moment is P. An electric dipole has magnitude of its charge, magnitude उसका चार्ज है क्यू दिया है और उसकी डाइपोल मूवमेंट पी दी है। It is placed in uniform electric field, वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में लाइन में प्लेस किया जा रहा है। If its dipole movement is along direction of the field, अगर उसका डाइपोल मूवमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन के अलांग में हो तो the force on its potential energy are separate separately, तो उसका पोटेंशियल एनर्जी कितना सेपरेट हो जाएगा, क्वेश्चन ये कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 42 हम देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन नंबर 42 का देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 का एक्सप्लेनेशन का रहा है, the total force of dipole movement is zero because F equal to Q E, force equal to होता है charge into electric field is applied on each charge but in opposite direction. इसमें जो चार्ज लग रहा है वो अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। The potential energy equal to हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला आप लिख लेंगे, you equal to होता है minus P. When minimum which is minimum P is parallel. तो क्वेश्चन नंबर 42 का ऑप्शन हो जाएगा वो सी हो जाएगा। पहले जीरो होता है, इसके बाद धीरे धीरे और कम हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 42 एक बार हम फिर से पढ़ लेते हैं। An electric dipole has magnitude of its charge as Q and its dipole moment is P. It is placed in uniform electric field. इसको यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन में प्लेस किया जा रहा किसी डाइपोल मूवमेंट को। उसका चार्ज जो दिया है, मैग्नी-, मैग्नीट्यूड दिया है, वो क्यू दिया है। If its dipole movement along the direction of the field, उसका dipole movement direction along electric field के है, तो the force of its potential energy is respective. Potential energy उसकी क्या होगी? पोटेंशियल एनर्जी पहले जीरो होगी, इसके बाद धीरे धीरे कम होती जाएगी, zero and minimum. Question number 42 का ऑप्शन जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 देख लेते हैं, एक दो क्वेश्चन और है। Three capacitor each of capacitance 4 microfarad. तीन कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटी दी है 4 microfarad, are to be connected in such a way that the effective capacitance is six छः माइक्रोफैरड। तो इस वे में कनेक्ट किए जा रहे हैं, तो जो इफेक्टिव दिया है वो छः माइक्रोफैरड दिया है कैपेसिटेंस की capacity. This can, this can be done by, तो ये कैसे किया जा सकता है? तो जो क्वेश्चन नंबर 43 है होगा वो आप पहले बनाएंगे, एक सर्किट बनाएंगे। तो सर्किट जब आप बनाएंगे तो वो होगा, एक होगा 4 माइक्रोफैरड का, एक होगा 4 माइक्रोफैरड का, एक होगा 4 माइक्रोफैरड का, मतलब दो सीरीज में होंगे। इसके बाद फिर उसका पैरेलल होगा। ये आप सर्किट बनाएंगे पहले, फिर जो टोटल निकलेगा वो पैरेलल के लिए फार्मूला होगा सी क्यू, सी इक्विवेलेंट हो जाएगा four into four upon four plus four, मतलब हो जाएगा C one into C two upon C one plus C two plus C four, इसका हो जाएगा टू प्लस फोर, मतलब इसका आंसर जो आ जाएगा वो सिक्स होगा। फोर्टी थ्री का इस हिसाब से क्वेश्चन करेंगे, लेकिन ये थ्योरी का क्वेश्चन इसलिए यहाँ पे देखेंगे connecting two in series and one in parallel. देखिए यहाँ पे लिखा है दो सीरीज में कनेक्ट करेंगे, मतलब चार चार सीरीज में कनेक्ट होंगे, फिर एक नीचे चार पैरेलल में कनेक्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 लास्ट क्वेश्चन है, a charge Q is located at the centre of cube. एक चार्ज क्यू है जो कि सेंटर पे लोकेट है, एक चार्ज क्यू है जो कि क्यूब के सेंटर पे लोकेट है। एक charge Q is locate at the centre of cube, the electric flux through any face is, पूछ रहा है इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसी फेस पे, पहले टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स आप निकालें, टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो निकालने का फार्मूला होता है वो होता है Q total upon epsilon, Q upon epsilon naught, total, Q total upon Q total equal to Q upon epsilon naught. ये हो गया टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालने का फार्मूला।
तो ये कह रहा है कि एक फेस पे निकालना है, किसी फेस पे निकालना है, तो एक फेस पे निकालने के लिए जो निकलेगा वो निकलेगा क्यू अपान क्यूब, ये क्यूब दिया है मतलब सिक्स एप्सिलॉन नॉट, वहाँ नीचे सिक्स लिख देंगे तो टोटल निकलेगा। क्यू की वैल्यू आपको पता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, तो वहाँ से फोर ले लेंगे, मतलब four pi y four pi into Q हो जाएगा, और नीचे जो डाटा आ रहा six epsilon naught, epsilon naught की वैल्यू आपको पता है कि फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, तो जो टोटल वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी four pi Q upon six four pi epsilon naught. एक क्वेश्चन फिर से आपको रिपीट कर दे रहे हैं, एक चार्ज क्यू है, लोकेट है सेंटर पे एक क्यूब के, मतलब आप क्यूब बनाएंगे उसके सेंटर पे एक चार्ज क्यू लिख देंगे, रख देंगे। आपको पता है क्यूब है मतलब उसमें सिक्स फेस होंगे, तो एक पूछ रहा है electric field of any face, किसी फेस पे पूछ रहा है, आप उस पर किसी फेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल दीजिए। तो ये पूरा का नहीं होता है, पूरा का होगा Q upon epsilon naught, Q total up हो जाएगा क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. एक फेस का पूछ रहा है मतलब वहाँ पे हो जाएगा सिक्स, क्यू की वैल्यू आपको पता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट यहाँ से ले लेंगे वैल्यू, इसको ऊपर रख देंगे और फिर एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू ले लेंगे, एप्सिलॉन नॉट इक्वल टू हो जाएगा या रिप्लेस कर देंगे तो आ जाएगा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आ जाएगा, फोर पाई एप्सिलॉन आ जाएगा। तो जो टोटल इसकी वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी four pi Q upon six four pi epsilon naught. Forty four का ऑप्शन बी हो जाएगा। तो आशा करते हैं ये सारे बीस क्वेश्चंस आपको समझ में आएंगे। अगर आपको नहीं समझ में आए फिर से वीडियो रिपीट कर लीजिएगा। इसके भी आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लग रहा है तो इसका स्क्रीनशॉट से सेंड कर सकते हैं, पूरी आपकी हेल्प की जाएगी, आपको पूरा सोल्यूशन दिया जाएगा। हालांकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो यहाँ पे हैं थ्योरी से हैं और विशेष ध्यान देंगे, यही क्वेश्चंस रिपीट करते हैं, बाहर से कोई क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं, क्योंकि चौदह से पंद्रह हज़ार लड़के फॉर्म को अप्लाई करते हैं और मैक्सिमम पता है आपको स्टूडेंट नीट वगैरह की तैयारी करने वाले ही अप्लाई करते हैं और साढ़े चार साढ़े छः सौ सीट्स हैं, तो आपको फाइट तो करना ही है उसमें। तो इसलिए आप प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करेंगे, प्रिपरेशन इस वे में करेंगे कि आपका सिलेक्शन हो जाए। सिलेक्शन साढ़े छः सौ ही लड़कों का होना है और फॉर्म भरेंगे साढ़े तेरह से साढ़े चौदह हज़ार, इसलिए आप प्रिपरेशन को इस वे में करेंगे कि आपका सिलेक्शन उसमें हो जाए, साढ़े छः सौ बच्चों में आपका नाम आ जाए, क्योंकि आपको पता ही है कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। इसकी नेक्स्ट वीडियो कल ही अपलोड हो जाए, क्योंकि ये सीरीज इलेक्ट्रो की कंटिन्यू चलती रहेगी। बायो की हम स्टॉप कर दे रहे हैं, बायो के जो चैप्टर्स हो चुके हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हुए हैं, वो आप वीडियो देख लीजिएगा। वहाँ से आपको cppnet में बता दिए प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें हम टिक भी मतलब बीच बीच में बता दिए। ये दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछा गया, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में हमने एग्जाम दिया था। तो physics में ही आपको यहाँ से बता दिए दो क्वेश्चन, बाकी एक क्वेश्चन कल, दो क्वेश्चन कल बताएंगे थ्योरी से, एक क्वेश्चन कल, एक क्वेश्चन परसों, इसके बाद दो क्वेश्चन फिर, मतलब इस चैप्टर से चार क्वेश्चन आने हैं आपके cppnet में। जो abvmu Atal Bihari Vajpayee medical university की तैयारी कर रहे हैं, हालांकि इसमें अभी नया आया हुआ है तो इसलिए कोई पैटर्न का पता नहीं है कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन उसमें भी ध्यान दें, जो क्वेश्चन रिपीट करेंगे वो नीट के क्वेश्चन रिपीट करेंगे, बाकी और कहीं से क्वेश्चन रिपीट नहीं कर सकते हैं, ये विशेष ध्यान देंगे। हालांकि एक्सपीरियंस हमारा रहा है एग्ज़ाम देने का तो आपको बता रहे हैं, और बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।